नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हमारी जो ये पी वाई क्यू सीरीज़ चली है, जो हमारा H P assistant professor college cadre की जो परीक्षा होने जा रही है, उसको लेकर के हम ये पी वाई क्यू सीरीज़ शुरू कर रहे हैं और इसमें हमने बहुत सारे लेक्चर्स पहले भी कर लिए हैं। तो अगर आपने उन वाली वीडियोज़ को नहीं देखा है तो एक बार आप उनको भी जाके देख सकते हैं, जहां पर हमने बहुत सारे प्रश्न जो है वो उसमें सॉल्व कर लिए हैं। अगर आपको कहीं भी उसमें कोई भी डाउट वगैरह लगता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। आज हम इसमें 2016 वाला जो पेपर है उसके जो आगे के 25 प्रश्न हैं इनको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि हमारी क्या क्या चीज़ें हैं या कौन से हमारे ऐसे वीक पॉइंट्स हैं जिनको हमें और ज़्यादा सुधारने की ज़रूरत है अपनी वीडियो के अंदर। तो अगर आपके कोई सुझाव हैं तो आप वो कह सकते हैं। देखिए, आज हमारा जो अगला प्रश्न है, यहाँ पर जो पहला प्रश्न रखा है हमने, यह मसीत यह देहरा सतगुरु दिया दिखाई, भीतर सेवा बंदगी बाहरी काही चाई। दोहा के रचयिता कौन है? जितने भी यहाँ पर रचनाकार रखे गए हैं सबके सब संत काव्यधारा के अंतर्गत आने वाले लेखक हैं। और ये जो पंक्ति है ये है दादू दयाल की, और पंक्तियाँ मैंने पहले ही कहा है कहीं से भी आ सकती हैं, और जो मुख्य मुख्य रचनाकार हैं उनकी ही पंक्तियाँ हमें एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो यहाँ पर हमें ध्यान देने वाली बात यह है कि जो संत काव्यधारा के जितने भी राइटर्स हैं उन सबको देख के हमें जाने की ज़रूरत है। नेक्स्ट प्रश्न आता है, यद्यपि सिद्धांत दृष्टि से दादू कबीर के मार्ग कबीर मार्ग के ही अनुयायी थे, पर उन्होंने अपना एक अलग पंथ चलाया जो दादू पंथ के नाम से प्रचलित हुआ। यह कथन किसका है? तो यह कथन एक बार फिर से आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है, और शुक्ल के कथन से रिलेटेड हमने बहुत सारे प्रश्न जो है वो पहले भी देख लिए हैं कि इन एग्जाम में जो हमारा college cadre की परीक्षा है उसमें आचार्य रामचंद्र शुक्ल के प्रश्नों को या कथनों को बहुत ज़्यादा रखा गया है। तो यहाँ से हमें ये प्रश्न भी बनता है कि जो दादू दयाल रहे हैं वो किसके अनुयायी अनुयायी माने जाते हैं? ये कबीर मार्ग के ही अनुयायी माने जाते हैं, और कहा यह जाता है कि कबीर शब्द का इस्तेमाल इन्होंने अपने काव्य में ज़्यादा किया है, इसलिए इन्हें कबीर पंथ के अंतर्गत भी कुछ लोग मानते हैं। हालांकि दादू दयाल ने अपना एक अलग पंथ चलाया जिसे दादू पंथ के नाम से भी जाना जाता है, जो परम ब्रह्म या ब्रह्म संप्रदाय के नाम से भी जाना गया फिर बाद में। दादू दयाल से आपको यही चीज़ थोड़ी सी ध्यान रखने लायक है। फिर इसके अलावा अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो अगला जो प्रश्न है यहाँ पर <clears throat> ये आता है, राजयोग के रचयिता कौन है? अगर हम बात करें राजयोग की रचना की तो ये है अक्षर अनन्य की। अब यहाँ पर बहुत सारे प्रश्न आप देखेंगे कि ऐसे प्रश्न हैं जो कहीं ना कहीं पुराने पेपर से हमारे मिलते जुलते हैं। अगर हम बात करें 2018 के पेपर की, उसमें भी अक्षर अनन्य से रिलेटेड प्रश्न इस तरीके से पूछा गया था कि अक्षर अनन्य जो है वो किसके गुरु रहे हैं, किस शासक के, तो ये थे राजा छत्रसाल के गुरु। ये वाला प्रश्न देखिए आपको एक बार फिर से यहाँ पर क्या मिला, मतलब दूसरे वाले प्रश्न से कनेक्टेड है। अगर हम बात करें अपभ्रंश नाम न देकर देश भाषा किसने कहा था, ये प्रश्न भी दोनों बार थोड़ा सा घुमा फिरा के पूछा था, जैसे कि मैंने अपनी पिछली वाली वीडियो में भी कहा था, तो वहाँ से भी आप उसको देख सकते हैं कि एक दूसरे प्रश्न जो है वो लगातार मतलब सिमिलर जैसी रचनाओं को पूछा जा रहा है। अगर आप बात करें देखिए प्रबंध चिंतामणि, तो उसको भी दो बार पूछा गया है और दोनों बार थोड़ा सा वो घुमा के प्रश्न यहाँ पर पूछा गया था। तो यहाँ पर इसका जो आंसर हो जाएगा अक्षर अनन्य। और यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जो वेदांत आधारित रचनाएं रही हैं या फिर योग साधना पर जो लिखा है, ये आपका जो अक्षर अनन्य रहे हैं, इन्होंने इन दो चीज़ों पर लिखा है। एक तो इसका वेदांत दर्शन पर, दूसरा इसका जो योग के ऊपर इन्होंने लिखा है। तभी इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं जैसे ध्यान योग हो गया, राजयोग हो गया और विज्ञान योग शीर्षक से, मतलब योग शीर्षक से भी इन्होंने लिखा है। ये चीज़ भी इनके बारे में इंपॉर्टेंट है जो आपका अक्षर अनन्य रहे हैं। सुंदरदास ये हमारे जो संत कवि रहे हैं उनमें सबसे ये कनिष्ठ माने जाते हैं और सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे भी इन्हें ही माना जाता है, जो प्रमुख थे मतलब उनमें से ये। और सुंदरदास को ऐसा भी कहा जाता है कि ये श्रृंगार रस के घोर विरोधी रहे हैं और पंक्तियां भी इंपॉर्टेंट है सुंदरदास की, जिनसे कुछ एक प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। अगर बात करें नंददास की, तो नंददास अष्टछाप के कवि रहे, ये सबसे ज़्यादा सौष्ठववादी कवि माने जाते हैं अष्टछापी कवियों में। एंड ये भी अष्टछाप में सबसे छोटे ही कवि माने जाते हैं। चीत स्वामी भी यहाँ पर क्या थे, अष्टछाप के कवियों में ही शामिल हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि जो प्रारंभिक दो हैं ये संत कवि हैं और नीचे के जो दो रचनाकार हैं ये हमारे किस में रहेंगे, ये रहेंगे अष्टछापी कवियों, जो कृष्ण काव्य का सगुण भक्ति वाला पोर्शन है वहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आगे रखा गया है, डायरेक्ट क्वेश्चन है जो आपका सूफी प्रेमाख्यानक कृतियां हैं। यहाँ से भी हम देखते हैं किसी भी एग्जाम में रचनाएं जो पूछी ही जाती हैं कि कौन सी कृति किसकी रही है, सूफी प्रेमाख्यानक काव्य की। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, देखिए जो इनका प्रमुख जो ये मृगावती है, तो ये रचनाकार कौन है, ये कुतुबन की रचना रही है। तो कुतुबन को किसने माना था, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना है कि ये सूफी प्रेमाख्यानक काव्य का प्रथम कवि है। ये भी ध्यान रखने लायक है। जबकि सर्वमान्य मत अनुसार मुल्ला दाऊद की जो रचना चंदायन है उसे प्रथम कृति मानी जा, जाता है। यहाँ पर एक चीज़ और है जो ध्यान देने वाली बात है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल से कई बार देखा होगा सूफी प्रेमाख्यानक काव्य के जो रचनाएं रही हैं इनका क्रम इन्होंने सर्वमान्य मत अनुसार के मत से थोड़ा सा भिन्न दिया है। और यही बात इन्होंने अष्टछापी कवियों के संदर्भ में भी कही है कि अष्टछाप के कवियों का क्रम भी इन्होंने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में थोड़ा सा अलग करके रखा है। तो वो क्या क्रम है इसको आप एक बार ज़रूर देखिए, अगर किसी को पता है तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकता है। बहुत ही ज़रूरी प्रश्न है ये। और आप देखेंगे यूजीसी नेट में भी इस प्रश्न को पूछा गया था कि अष्टछाप के कवियों को शुक्ल के अनुसार पूछा जाए कि रखा जाए कि सही क्रम क्या है। और सूफी प्रेमाख्यानक कवियों को एच पी सेट की परीक्षा में पूछा गया था, मतलब एच पी पी एस सी इस तरीके के प्रश्न जो है यहाँ से शुक्ल से जरूर पूछती है, तो उसको भी हमें एक बार देखने की जरूरत है। बात करें अगर मंझन की, तो इनकी रचना का नाम है मधुमालती, और मधुमालती एकमात्र ऐसी सूफी प्रेमाख्यानक कृति रही है जिसमें बहुपत्नीवाद को जो है वो नहीं रखा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जो नेक्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर शेख नबी। शेख नबी जो इंपॉर्टेंट थे, ये जहांगीर के समकालीन माने जाते हैं। एंड इनसे हमें क्या याद रख लेना है कि इनकी जो ज्ञानदीप शीर्षक से इन्होंने एक रचना रची थी जो प्रेमाख्यानक काव्य की रचना मानी जाती है। जायसी की तो खैर हम सब लोग जानते हैं, जायसी एक महत्वपूर्ण नाम है जिनका पद्मावत जो है श्रेष्ठ काव्य रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर नूर मोहम्मद से रिलेटेड। नूर मोहम्मद फारसी के अच्छे आलिम थे और इनकी हिंदी काव्य भाषा का भी इन्हें ज्ञान और सब सूफी कवियों से माना जाता है कि अच्छा ज्ञान था इनका हिंदी का। ये कथन भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही कहा है इनके बारे में। और नूर मोहम्मद एक ऐसे रचनाकार रहे हैं जिन्होंने आपका सूफी प्रेमाख्यानक काव्य में हम अक्सर क्या देखते हैं कि आपका जो चौपाई दोहा या दोहा चौपाई शैली में लिखा गया है, लेकिन इन्होंने बरवे चौपाई में इसको लिखा, इस परंपरा में लिख, मतलब इस परंपरा से हटके भी इन्होंने लिखा है। ये चीज़ भी ध्यान रखने वाली बात है, तो ये भी इससे पूछा जाता है। और तीन इसकी प्रमुख रचनाएं रही हैं नूर मोहम्मद की। और अगर हम बात करें फारसी के अच्छे आलिम की बात कहिए तो इनकी जो रोशतुल हकायक है वो इनका फारसी का ग्रंथ है जो इन्होंने एक ज्योतिष ग्रंथ के रूप में इसकी रचना की है। ये वाला प्रश्न भी नूर मोहम्मद से इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इसने अनुराग बांसुरी लिखा था जो बरबे चौपाई की हम बात करते हैं। इंद्रावती इसकी एक महत्वपूर्ण रचना और आती है जो प्रेमाख्यानक काव्य इसका रहा है, जिसमें कालिंजर के राजकुमार और जो जो इंद्रावती रही है उनकी कथा इसमें हमें देखने को मिलती है। तो ये जो तीन रचनाएं हैं इनसे भी प्रश्न हो सकता है पूछा जाए। बाकी यहाँ पर कथन एक बार फिर से शुक्ल का ही है, तो शुक्ल के कथनों की देखेंगे हम कि इस पेपर में बहुत ज़्यादा भरमार रही है, ना सिर्फ इस पेपर में बल्कि जितने भी दूसरे पेपर हुए हैं उसमें भी। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें यहाँ पर थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इसमें भी हम क्या देखते हैं, एक बार फिर से जो रचनाएं पूछी गई हैं सारी की सारी किस तरीके की हैं, प्रेमाख्यानक काव्य की कृतियां यहाँ पर रही हैं। तो कासिम शाह को यहाँ पर रखा गया है सबसे पहले। कासिम शाह की जो रचना थी ये थी हंस जवाहिर, इसको भी हो सकता है पूछा जाए। बात करें अगर शेख नबी की, तो शेख नबी की रचना ये अभी अभी देखी हुई थी, ज्ञान ज्ञानदीप इनकी रचना रही है। नूर मोहम्मद की जो रचना है देखिए ये है आपकी रोशतुल हकायक, उस्मान की रचना का नाम है चित्रावली, एंड इसके अलावा यहाँ पर मधुमालती जो है ये मंझन की कृति मानी जाती है। तो ये थे, मतलब सिंपल सा प्रश्न है कि आपको मिलान के अनुसार इनको मिलाना है, तो इस तरीके के प्रश्न भी इसमें पूछे जाते रहते हैं, तो ज़्यादा मुश्किल ये नहीं है। एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी यहाँ पर कि जो सूफी प्रेमाख्यानक काव्य रहा है इसमें जो काव्य की एक शैली है कई बार उसके बारे में भी पूछा जाता है, ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि इसमें चौपाइयों के बाद कितनी चौपाई के बाद, पांच चौपाई के बाद एक दोहा रखा जाता है। अगर हम बात करें अधिकतर जो सूफी प्रेमाख्यानक काव्य है वो इसी चीज़ के आधार पर लिखे गए हैं, पांच चौपाई या फिर एक दोहा। लेकिन अगर हम बात करें उस्मान और जायसी की तो उन्होंने सात चौपाइयों के बाद दोहा रखने की परंपरा रखी है, और ये दोहा चौपाई रखने की परंपरा को हम कड़वकबद्ध परंपरा कहते हैं, मतलब पहले चौपाई बाद में दोहा, ये एक कड़वक बनता है आपस में मिलके। तो ये चीज़ भी आपने यहाँ ध्यान रख लेनी है। अगर बात करते हैं कि ये जो कड़वकबद्ध परंपरा की शुरुआत हुई या दोहा चौपाई पद्धति की शुरुआत हुई ये कहाँ से मानी जाती है, तो ये अपभ्रंश जो कवि स्वयंभू रहे हैं उनके साहित्य से हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है, एक बार जो आपका प्रसिद्ध नाम रामानंद है उनकी ये रचना है, देखिए रामार्चन पद्धति, श्री रामार्चन पद्धति। इसके अलावा इसने राम रक्षा स्तोत्र, वैष्णव मताब्ज भास्कर, आनंद भाष्य शीर्षक से भी कुछ एक ग्रंथ रखे हैं, तो हो सकता है उनको भी पूछा जाए, क्योंकि रामानंद से अक्सर इनके जो है प्रश्न पूछे जाते हैं कि इनकी रचनाएं कौन सी रही हैं। रामानंद ने भक्ति के दरवाजे सबके लिए खोले थे, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इनके बारे में। और अगर हम बात करें रामानुजाचार्य से, तो रामानुजाचार्य ने भक्ति का मार्ग जो है वो क्या कर दिया था, सीमित कर दिया था केवल समाज के उच्च वर्ग तक ही। एंड यहाँ पर अगर हम बात करें तुलसी और नंददास की, तो ये वाली इनकी तो खैर हमें पता ही है। नंददास की रचनाएं भी अक्सर पूछी जाती हैं एग्जाम में, वो भी ध्यान रख लेने वाली है। मंजरी शीर्षक से इसकी चार पांच रचनाएं रही हैं, रूप मंजरी, रस मंजरी, विरह मंजरी, अनेकार्थ मंजरी एंड ध्यान मंजरी शीर्षक से भी इसने कुछ लिखा है, ध्यान नहीं सॉरी विरह मंजरी, वो आपने एक बार देखना इनकी कौन कौन सी रही है। कई बार ऐसा ही कंफ्यूजन हो जाता है कि इनकी मंजरी शीर्षक से कौन सी कृति नहीं थी। इसके अलावा इनकी रास पंचाध्यायी जो बड़ी इंपॉर्टेंट है नंददास की, इसके साथ ही साथ आपको याद रखना सिद्धांत पंचाध्यायी जो इन्होंने रास पंचाध्यायी रोला छंद में लिखी थी, और भ्रमर गीत परंपरा की इनकी एक रचना रही है भंवर गीत, उससे भी प्रश्न जो है वो पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर स्वामी अग्रदास किसके गुरु थे? तो स्वामी अग्रदास भी राम भक्ति के एक प्रमुख कवि रहे हैं। तो एक रचनाकार हैं देखिए कृष्णदास पहारी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है। रामावत संप्रदाय के अंतर्गत ये आते थे, लेकिन बाद में इनके दो शिष्य हुए कृष्णदास पहारी के, अग्रदास और कील्हादास। अग्रदास का शिष्य आगे कौन हुआ? नावादास हुआ। तो नावादास ने अग्रदास के लिए क्या कहा था? इन्होंने इन्हें बाग बगीचों का प्रेमी कवि भी कहा है, ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है। लेकिन अग्रदास जो स्वयं को सीता की सखी मानते थे और इसलिए ये अग्र अली के नाम से भी कृतियाँ, मतलब अग्र अली के नाम से भी ये जो रच, रचा करते थे रचनाएं। और इससे ही ध्यान रखने वाली बात यह भी है कि यहाँ पर इन्होंने राम काव्य में जो रसिक भाव है उसका समावेश भी किया था, ये भी इंपॉर्टेंट है। और इन्होंने अपनी गद्दी कहाँ पर स्थापित की थी ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं स्वामी अग्रदास से। अगर हम बात करें देखिए स्वामी अग्रदास की रसिक भाव का जो रसिक सिद्धांत इन्होंने किसमें दिया है, तो राम ध्यान मंजरी शीर्षक से इनकी एक रचना रही है, उसमें इनका जो रसिक भाव का सिद्धांत जो है वो प्रस्तुत किया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अष्टयाम के भी इसने रचना की है जिसे हम रामाष्टायाम के नाम से जानते हैं, जहां पर इन्होंने क्या किया, जहां पर इन्होंने राम की दिनचर्या को रखा है। ये भी इनके बारे में इंपॉर्टेंट कृति है, तो हो सकता है ये भी पूछा जाए स्वामी अग्रदास से। ठीक है, लेकिन यहाँ पर इनके गुरु की बात की जा रही है तो गुरु थे इनके कृष्णदास पहारी। बाकी जो इंपॉर्टेंट नाम है ये सारे के सारे महत्वपूर्ण नाम यहाँ पर रखे हैं, देखिए चाहे वो कबीर है, रामानंद है या फिर आपका नामदेव है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुरतीय नरतीय नागतीय सब चाहत असी होए, गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सो सुत होए। यह जो दोहा है इसके रचयिता कौन है? इसके दोहे के रचयिता जो है रहीम दास हैं। लेकिन कई बार हम देखते हैं कि जो प्रथम पंक्ति थी ये किसने लिखी थी? ये तुलसीदास ने लिखी थी और दूसरी पंक्ति जो है रहीम ने लिखी है। अगर आपको इस क्वेश्चन के बारे में कुछ और पुख्ता जानकारी है जो और ज़्यादा बेहतर तरीके से आप इसे बता सकते हैं तो आप जो है मुझे वो कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि आ, मेरी जानकारी के अनुसार इसका जो सही आंसर यहाँ पर रहीम होना चाहिए। अगर आपको लगता है कि इसका आंसर कुछ और है तो फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बता सकते हैं और ज़्यादा अच्छे तरीके से इस प्रश्न को आप सॉल्व करवा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? तो इन रचनाओं में अगर हम देखें यहाँ पर जो तुलसीदास की रचना नहीं है वो है हनुमान नाटक। हनुमान नाटक के जो रचयिता हैं ये हैं आपके हृदय राम जी। यहाँ पर हम देखते हैं कि जो राम काव्य की जो भी प्रमुख रचनाएं रही हैं, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कृतियाँ हैं देखना, उनसे कई बार प्रश्न पूछ लेते हैं। जैसे आपका इसमें नरहरि बारहट की एक रचना आती है पौरुषेय रामायण, वो भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता रहता है बार बार। माधवदास चरण की अध्यात्म रामायण है, वो भी एक इंपॉर्टेंट कृति है राम काव्य से संबंधित। हालांकि प्राणचंद चौहान का नाम आता है जिसने रामायण महानाटक शीर्षक से लिखी थी। विष्णुदास ने रामायण कथा शीर्षक से लिखा, जो राम कथा से संबंधित महत्वपूर्ण जो प्रारंभिक प्रबंधात्मक कृति मानी जाती है। इस तरीके से भी प्रश्न आता है। अगर हम बात करें हनुम चरित्र की, हनुम चरित्र जो रचना रही है वो रायमल पांडे की रचना मानी जाती है। बाकी जितनी भी रचनाएं हैं ये सारी की सारी किसकी हैं? ये हैं गोस्वामी तुलसीदास की रचनाएं। गोस्वामी तुलसीदास से भी आपको यहाँ पर ये ध्यान रख लेना है कि जो इनकी पार्वती मंगल है ये इन्होंने जो कालिदास की कुमार संभव है उसके आधार पर लिखी थी। जानकी मंगल जो है इसमें राम और कृष्ण के विवाह का वर्णन मिलता है। कृष्ण गीतावली इन्होंने सूरदास की जो ये रचना रही है उनसे प्रभावित होकर इन्होंने लिखा था। कृष्ण का उल्लेख हमें इसमें जिक्र मिलता है कि जिस तरीके से श्री कृष्ण के काव्य में हमें जो चीज़ें देखने को मिलती हैं कहीं ना कहीं उन्होंने भी उस तरीके से रखा। तो यहीं से हम मानते हैं कि जो आपका तुलसीदास रहे वो समन्वयवादी रचनाकार रहे हैं और इसीलिए इन्हें समन्वयवाद का प्रवर्तक भी माना जाता है। इंपॉर्टेंट है ये वाला प्रश्न भी जो आपका तुलसीदास रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर अगली पंक्ति जो है सूरदास से रखी गई है। देखिए सूरदास की जो पंक्ति है, कर्म जोग पुण्य ज्ञान उपासन सब ही भ्रम भ्रमायो, श्री बल्लभ गुरु तत्व सुनायो, लीला भेद बतायो। ये पंक्ति जो इन्होंने रखी थी, यहाँ पर हमें इधर से ही इसको याद रख लेना है कि श्री वल्लभ वल्लभाचार्य किसके गुरु रहे हैं? सूरदास के गुरु थे। तो इसलिए इसका जो सही आंसर क्या हो जाना चाहिए? सूरदास होगा। तो <clears throat> इंपॉर्टेंट है ये वाली पंक्ति भी, और ये पंक्ति भी बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुई है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि वल्लभाचार्य ने सूरदास के लिए एक पंक्ति कही थी। जब फर्स्ट ऑफ ऑल ये इनसे मिले थे जो आपका वल्लभाचार्य सूरदास से, तो उन्होंने कुछ भगवत लीला का गान करने के लिए कहा था। इस पर सूरदास ने कुछ उटपटांग पंक्ति कही थी जिस पर इन्हें फटकारते हुए इन्होंने कहा था कि सूर हवे की गिगियात काही को है, कुछ भगवत लीला गान करो। ठीक है, और उसके बाद उन्होंने इस तरीके से गाया कृष्ण काव्य को कि वो श्री कृष्ण भक्ति के सबसे प्रमुख कवि बनकर उभरे। इंपॉर्टेंट है देखना ये वाली पंक्ति भी, इसे आप याद रख लीजिए।
नेक्स्ट आता है यहाँ पर गोस्वामी तुलसीदास जी के प्रादुर्भाव को हिंदी काव्य के क्षेत्र में एक चमत्कार समझना चाहिए। हिंदी काव्य की शक्ति का पूर्ण प्रसार इनकी रचनाओं में ही पहले पहल दिखाई पड़ा, किस आलोचक का विचार है? तो एक बार फिर से यहाँ पर आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ये विचार है। हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ में इन्होंने ये वाली बात मानी थी कि शुक्ल ये जो आपका गोस्वामी जी है, इनका क्या रहा, मतलब एक चमत्कार समझना चाहिए। और यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के जो पसंदीदा कवियों में से एक कवि माने जाते हैं वो गोस्वामी तुलसीदास जी रहे हैं। और इसके साथ ही साथ ये कहते हैं कि पूरे उत्तरी भारत की समग्र जनता के हृदय मंदिर में ये क्या है, पूर्ण प्रेम प्रतिष्ठा से विराज रहे हैं। ये वाला प्रश्न भी, ये पंक्ति भी इनके बारे में इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही साथ हजारी प्रसाद द्विवेदी ने भी इनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पंक्तियाँ कही हैं, तो हो सकता है कई बार आपको वो भी पूछी जाए, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। जो हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, उन्होंने इसको कहा था कि भारतवर्ष का लोकनायक, और लोकनायक कहने के साथ उन्होंने ऐसे भी कहा था कि भारतवर्ष का लोकनायक केवल वही हो सकता है जो समन्वय का अपार धैर्य लेकर आया हो। इंपॉर्टेंट है देखना ये लाइन इनके बारे में, उसको भी आप ज़रूर याद रखिए। इसीलिए इनके पूरे के पूरे काव्य को क्या कहा गया है, समन्वय की विराट चेष्टा भी कहा जाता है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण पंक्ति है इनके बारे में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद अन्य क्या चीज़ें आती हैं। निम्नलिखित में से कौन सी रचना स्वामी अग्रदास की लिखी हुई नहीं है? तो स्वामी अग्रदास से रिलेटेड अभी हम थोड़ी देर पहले इसके बारे में देख चुके हैं कि कौन कौन सी कृतियां इसकी थी, जो मैंने आपको बता दी थी, मुख्य मुख्य रचनाएं इसकी रही हैं। यहाँ पर इनकी जो लिखी हुई रचना नहीं है वो है आपका रूपमंजरी। रूपमंजरी शीर्षक से किसने लिखा था? ये लिखा था नंददास ने। बाकी ध्यान मंजरी और राम ध्यान मंजरी जो है वो एक ही रचना है, इसको भी आप यहाँ पर ध्यान रख लीजिए, हो सकता है यहाँ से भी जो प्रश्न आपको पूछा जाए। तो इंपॉर्टेंट नाम है ये वाला जो आपका ये रूपमंजरी का, ठीक है। ध्यान मंजरी, राम ध्यान मंजरी एक ही चीज़ें हैं, बाकी इसमें इसका जो रसिक भाव से संबंधित जो इनकी रचना, जो रसिको उपासना वाला जो सिद्धांत है वो इसमें इन्होंने रखा था, जो ध्यान मंजरी शीर्षक से लिखा गया था। अगर हम बात करें देखिए कुंडलियाँ की, तो इसे हितोपदेश उपखाणाम बावनी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। हितोपदेश उपखाणाम बावनी ये भी रहा। एंड राम ध्यान मंजरी और ध्यान मंजरी खैर एक ही रचना है, इसे याद रख सकते हैं। अष्टयाम मैंने आपको शुरुआत में ही बता दी। अष्टयाम का मतलब है जिसमें श्री राम के आठों प्रहरों की जो आ, उसकी मतलब उसकी एक्टिविटीज़ हैं या उसके क्रियाकलाप हैं, उसको इन्होंने इसमें रखा है अष्टयाम में। और यहीं से प्रभावित होकर नाभादास ने भी फिर बाद में अष्टयाम की रचना की थी। ये भी इंपॉर्टेंट है देखना। यहाँ पर अगला प्रश्न है थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन के निम्नलिखित में से कौन सा कवि राम भक्ति शाखा से संबंधित नहीं है? तो इस तरीके के प्रश्न भी हम हर एक एग्जाम में देखते हैं कि पूछे जाते हैं, जहां पर हमें कवियों की पहचान होना जरूरी है कि कौन सा कृष्ण कवि है, कौन सा राम कवि है, या फिर कौन कोई दूसरा कवि रहा है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कृष्ण भक्ति, राम भक्ति शाखा से, तो ये कौन सा नहीं था, इसमें हमारे पास हो जाएंगे जो आपका नंददास, जो नहीं है इनसे संबंधित। नंददास जो है कृष्ण भक्ति परंपरा के अंतर्गत अष्टछाप की कवियों में आते हैं, ये हम सब लोग जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सी रचना मतीराम की नहीं है? तो मतीराम की रचना जो नहीं थी वो थी रसविलास। रसविलास रचना किसकी है? ये देव कवि की है और देव की अधिकतर रचनाओं को हम इस तरीके से ही याद रख लेते हैं कि इन्होंने अपनी रचनाओं के अंत में ज़रूर क्या है, विलास शब्द को जोड़ा है और यहाँ से इसको याद रखते हैं। अब चाहे हम इनकी देखिए दूसरी रचना की बात करें, जाति विलास की बात करें, भाव विलास की बात करें, या फिर कुछ और कृतियाँ रही हैं जिनके अंतर्गत कुशल विलास थी, ठीक है, इस तरीके की इनकी कुछ रचनाएं हैं जहाँ से हमें याद रख लेना है कि जो देव हैं वो आ, मतलब इन्होंने किन किन रचनाओं को रचा है, ठीक है। इसके अलावा इसने अष्टयाम देव ने भी लिखा था, ये हम सब लोग जानते हैं। देखना प्रेमचंद्रिका शीर्षक से भी लिखा था। शब्द रसायन जो है देव की सबसे महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। देव कहाँ पर थे? ये अनन्य संप्रदाय में दीक्षित रहे हैं, इस चीज़ के बारे में भी पूछा जा सकता है। अगर बात करें कि नायिका भेद का विश्वकोश इनके एक ग्रंथ को कहा जाता है तो वो है सुख सागर तरंग। और वहीं से हमें एक और प्रश्न पूछा जाता है कि हिंदी काव्य में सबसे ज़्यादा नायिका भेद के लिए सबसे श्रेष्ठ कवि किसे माना जाता है, तो ये देव कवि को ही माना जाता है। अगर हम बात करें यहाँ पर अन्य रचनाएं देखिए मतीराम की हैं। रसराज जो है इसके रस निरूपक ग्रंथ है जिसमें श्रृंगार रस के बारे में इसने क्या किया है, ज़्यादा महत्वपूर्ण अच्छे तरीके से मतलब इसने इसको रखा है। बाकी ये सभी रसों को चित्रित करने वाली रचना मानी जाती है। मतीराम से ध्यान देने वाली बात एक और है कि मतीराम ने अपनी जितनी भी रचनाएं थी वो इसने अपने आश्रयदाताओं को समर्पित की थी, लेकिन रसराज को इसने किसी भी आश्रयदाता के लिए नहीं रखा था। ये चीज़ इसके बारे में इंपॉर्टेंट है। बात अगर हम करें ललित ललाम की, तो ललित ललाम इसने अपने जो आश्रयदाता रहे भाव सिंह हाड़ा उसके लिए रखा था और ये इनकी अलंकार प्रधान रचना मानी जाती है जिसे हम अलंकार निरूपक ग्रंथ भी मानते हैं। छंदसार एक अन्य ग्रंथ रहा, ये भी मतीराम का ही ग्रंथ है जो इनका छंद निरूपक ग्रंथ रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं, देव कवि से एक और प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है, देखना। अभिधा उत्तम काव्य है मध्य लक्षणा लीन, अधम व्यंजना रस विरस उल्टी कहत नवीन, दोहा शब्द शक्ति के विषय में किसने कहा है? तो ये जो दोहा कहा था ये देव कवि ने कहा है। इनकी एक रचना आती है देखना, शब्द रसायन, या जिसे हम काव्य रसायन के नाम से भी जानते हैं। ये वाला कथन इनका बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये पंक्ति, और इससे ही हमें पता चलता है कि इन्होंने सबसे श्रेष्ठ शब्द शक्ति किसे माना है, अभिधा शब्द शक्ति को माना है। और अभिधा शब्द शक्ति से हम क्या कहते हैं, समझते हैं, जहाँ पर अर्थ जो है वो सामान्य सा सांकेतिक अर्थ सीधा प्रतीत होता हो, जहाँ पर कोई भी गूढ़ रहस्य वाली बात ना हो, मतलब ये स्पष्टता की बात यहाँ पर कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट है। और इसके साथ ही साथ देव से हमें एक चीज़ और भी आती है कि जो इनकी काव्य के बारे में चीज़ें अगर देखें तो इन्होंने जो संचारी भाव थे उनकी संख्या कितनी मानी थी, उनकी संख्या इन्होंने चौंतीस मानी है। जो छल एक एक्स्ट्रा इन्होंने माना था उसमें कि वो भी संचारी भाव का एक रूप रहा है, उससे भी प्रश्न जो है वो पूछा जा सकता है। बाकी यहाँ पर केशव की पंक्तियाँ इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन एक पंक्ति इसकी ज़रूर आती है, यद्यपि सुजाति सुलक्षणी है ना, ये वाली इनकी पंक्ति इंपॉर्टेंट है, उसको पढ़ के जा सकते हैं। बिहारी की कोई भी पंक्ति पूछी जा सकती है, लेकिन चिंतामणि त्रिपाठी से उतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण इसकी पंक्तियाँ नहीं हैं।
बात करें अगर फोर्टी फोर्थ ये फोर्टी सेकेंड जो नंबर का क्वेश्चन है देखिए इसकी, तो चंडी चरित्र के रचयिता कौन है? तो ये रचना गुरु गोविंद सिंह की है। इसको भी हम हमें देखते हैं कि बहुत बारी इसको एग्जाम में पूछा गया है, गोविंद सिंह की जो रचना रही है चंडी चरित्र। इसके अलावा इसने एक और भी लिखा था विचित्र नाटक से एक ग्रंथ, उसको भी याद रखने की ज़रूरत है। अगर बात कीजिए लाल कवि की, लाल कवि की रचना कौन सी थी? तो इनकी जो रचना आती है वो आती है छत्र प्रकाश, और दूसरा था इनका विष्णु विलास। गोरेलाल इनका पूरा नाम रहा है, गोरेलाल पुरोहित के नाम से इन्हें जाना जाता है। <coughs> तो ये भी एक महत्वपूर्ण नाम है। वीरसात्मक लेखक रहे हैं छत्र प्रकाश जो लिखा था। ये दोनों ही कवि रहे हैं, देखना इसमें एक ने छत्र प्रकाश लिखा है, एक ने छत्रसाल दशक लिखी है। तो इस तरीके से कई बार कंफ्यूजन हो जाता है कि अब भूषण की कौन सी है और लाल कवि की कौन सी है। तो भूषण की जो हो जाएगी वो हो जाएगी छत्रसाल दशक, शिवा बावनी वगैरह वगैरह, जबकि लाल कवि की है छत्र प्रकाश और विष्णु विलास। सूदन कवि ये भी रीतिकालीन कवि रहे हैं, देखना इनकी सुजान चरित्र ना, नामक एक कृति रही है जिसमें सुजान जो इनके आश्रयदाता थे उनकी वीरता का वर्णन इसने इसमें किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फोर्टी थर्ड, बिहारी ने इस सतसई के अतिरिक्त कोई और ग्रंथ नहीं लिखा, यही एक ग्रंथ उनकी इतनी बड़ी कीर्ति का आधार है। बिहारी सतसई के लिए कह रहे हैं ये, तो ये बात भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही कही है। तो बहुत महत्वपूर्ण नाम है जो आपका बिहारी रहा। बिहारी के संदर्भ में इन्होंने बहुत सारी चीज़ें कही हैं। सतसई को लेकर के इसने कहा था कि यदि प्रबंध काव्य विस्तृत वनस्थली है तो ये क्या है, मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता। यहीं से हम समझते हैं कि जो बिहारी सतसई है वो एक मुक्तक काव्य रहा है। ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट इसकी पंक्ति है, इससे भी ज़रूर प्रश्न बनता है बिहारी से रिलेटेड। बाकी बिहारी का संबंध कहाँ से था, बिहारी किस संप्रदाय में दीक्षित रहे, ये सारी चीज़ें भी पूछी जाती हैं। बिहारी सतसई के लिए किन किन रचनाओं को आधार बनाया गया, जिनके आधार पर इसको लिखा गया था, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है जो बिहारी से रिलेटेड पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित काव्यों का सही अनुक्रम क्या है? तो यहाँ पर अगर हम बात करें देखिए सबसे पहले लोकायतन की, तो लोकायतन है उन्नीस सौ चौंसठ की। अगर हम बात करें राम की शक्ति पूजा की तो ये 1936 है। एंड जो झरना है ये 1918 की कृति मानी जाती है। अगर हम बात करें प्रिय प्रवास की तो इस आधार पर ये 1914 की है। तो इस आधार पर देखा जाए तो सबसे पहले प्रिय प्रवास आना चाहिए, तो जो विकल्प नंबर डी में है तो डी इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। प्रिय प्रवास किसकी रचना है? ये हिंदी का प्रथम, खड़ी बोली हिंदी का पहला महाकाव्य इसको माना जाता है। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसे प्रथम महाकाव्य मानने से इनकार किया था। दूसरी चीज़ ये भी है कि जो आपका ये प्रिय प्रवास रहा है ये संस्कृत के वर्णवृत्तों पर आधारित रचना मानी जाती है। झरना ये जयशंकर प्रसाद की प्रथम कृति है। ये न सिर्फ जयशंकर प्रसाद की बल्कि इसे हम मानते हैं कि ये छायावाद की प्रथम कृति भी मानी जाती है। इसके अलावा अगर हम बात करें राम की शक्ति पूजा की, तो राम की शक्ति पूजा जो रचना रही है ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की लंबी कविता है। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है, लंबी कविता ये सिर्फ निराला की ही नहीं बल्कि आधुनिक काल की श्रेष्ठ लंबी कविताओं में से एक मानी जाती है। नेक्स्ट यहाँ पर आता है लोकायतन। तो लोकायतन ये सुमित्रा नंदन पंत की कृति है जिसमें महात्मा गांधी के जीवन चरित्र हमें मिलता है और इसका जो रचना वर्ष है ये है उन्नीस सौ यहाँ से भी हो सकता है प्रश्न पूछा जाए, तो इस प्रकार के प्रश्नों को भी हमें देखने की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पर प्लस पॉइंट ये है थोड़ा सा कि जो भी श्रेष्ठ रचनाएं हैं या श्रेष्ठ महाकाव्य रहे हैं या प्रबंधात्मक कृतियाँ रही हैं उनको ही पूछा गया है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर क्रमानुसार लगाने के लिए हमें या विभिन्न कवियों के बारे में, ऐसे कवियों के बारे में पूछ लिया है जो आप हमने कभी पढ़े ही नहीं हैं। तो ये एक थोड़ा सा प्लस पॉइंट हो सकता है कि इस तरीके के प्रश्नों में हालांकि दिक्कत तो रहती है कि कौन सा पहले लिखा था कौन सा बाद में लिखा था, लेकिन फिर भी ऐसे राइटर्स हैं जिनको हम अक्सर पढ़ते ही रहते हैं, उन्हीं को पूछा गया है। अगला प्रश्न है यहाँ पर नया साहित्य नए प्रश्न, आलोचनात्मक ग्रंथ ये है, तो ये इसके रचयिता कौन है? तो अगर हम बात करें यहाँ पर आलोचनात्मक ग्रंथों की, देखिए तो इसके जो रचयिता हैं ये हैं आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी। नंद दुलारे वाजपेयी जो है किस प्रकार के समीक्षक हैं, ये वाला प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता रहा है। तो अगर हम बात करें नंद दुलारे वाजपेयी की, देखिए ये किस प्रकार के आलोचक थे, ये थे हमारे समी जिसको हम सौष्ठववादी आलोचक या स्वच्छंदतावादी आलोचक भी मानते हैं। इंपॉर्टेंट नाम है ये। एंड साथ ही साथ हम देखेंगे इन्होंने जो बाद के रचनाकार रहे जैसे प्रेमचंद, प्रेमचंद को इन्होंने द्वितीय जो कोटि का रचनाकार माना था, ये भी इम्पॉर्टेंट इनकी एक बात है जो इन्हें मतलब एक समृद्ध आलोचक बनाती है। महाकवि निराला के नाम से भी इन्होंने लिखा था, एक लिखा था। रस सिद्धांत शीर्षक से भी इन्होंने लिखा है। रीति और शैली शीर्षक भी इनके प्रमुख जो आलोचनात्मक ग्रंथ माने जाते हैं, उनसे रिलेटेड प्रश्न जो है वो ज़रूर पूछा जा सकता है। अगर हम समय के अनुसार देखें तो ये शुक्लोत्तर जो आलोचक हैं, शुक्लोत्तर युगीन आलोचकों की श्रेणी में आते हैं। नामवर सिंह जो हैं, नामवर सिंह माना जाता है कि ये किस प्रकार के समीक्षक रहे, जो प्रगतिवादी समीक्षकों में सबसे प्रमुख नाम रामविलास शर्मा के बाद जो है दूसरा नाम आता है, ये नामवर सिंह का ही रहा है। नामवर सिंह की एक कृति जो है वो बार बार पूछी जाती रहती है एग्जाम में, नया कविता के नए प्रतिमान, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाली रचना, इसे ज़रूर याद रखने की ज़रूरत है। कविता के नए प्रतिमान जो इन्होंने 1968 में लिखी थी, ये भी इम्पॉर्टेंट है इनकी रचना। इसके साथ ही साथ इन्होंने इतिहास और आलोचना शीर्षक से भी लिखा था और दूसरी परंपरा की खोज शीर्षक से भी लिखा था, वाद विवाद और संवाद, ये भी नामवर सिंह की ही एक कृति रही है। साथ ही साथ इसने आलोचक के मुख से भी लिखा था। बात करें अगर शिवदान सिंह चौहान की, तो ये भी प्रगतिवादी समीक्षकों में ही इनका नाम आता है। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है जो आपको हिंदी, जो अगर हम हिंदी प्रगतिवादी आलोचना की बात करते हैं तो शिवदान सिंह चौहान, इन्होंने हिंदी साहित्य की 80 वर्ष शीर्षक से जो लिखी थी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कृति मानी जाती है शिवदान सिंह चौहान की। हालांकि जो आपका अगला नाम है देखिए अशोक वाजपेयी, ये लेकिन इतना ज़रूरी नाम नहीं है जितना ये प्रारंभिक नाम पहले के जो दो तीन नाम यहाँ पर रखे गए थे, लेकिन फिर भी आप इसको याद रख सकते हैं अशोक वाजपेयी को। इनकी एक रचना है फिलहाल शीर्षक से लिखा था, एंड कवि कह गया, कवि कह गया है, ये भी इन्होंने लिखा था। तो इस यहाँ से भी प्रश्न जो है वो आपको पूछा जा सकता है। अगर हम बात करें यहाँ पर ये जो अशोक वाजपेयी रहे हैं, ये क्या रहे, ये नई समीक्षा के अंतर्गत आते हैं, जो नई समीक्षा रही है। नई समीक्षा में अन्य नाम है जैसे प्रभाकर श्रोत्रिय वगैरह, वो भी याद रखने लायक है। एंड एक नाम आता है आपका कुमार विमल, ये भी इंपॉर्टेंट राइटर रहा। एंड देवीशंकर अवस्थी, इनकी कृतियों से ज़रूरी है हमें थोड़ा सा देखने की ज़रूरत।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, मगध काव्यकृति के रचनाकार कौन रहे हैं? तो मगध जो रचनाकार हैं ये हैं श्रीकांत वर्मा और इस रचना पर इन्हें 1987 में जो साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। इसके अलावा इन्होंने दिन दिन आरंभ एंड जलसा घर शीर्षक से भी लिखा था, ये भी इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, इससे भी हो सकता है प्रश्न जो है वो पूछा जाए। जलसा घर हो गया, दिन आरंभ हो गया, ये कृतियां इनकी रही हैं मगध के अलावा। तो जो श्रीकांत वर्मा हैं ये समकालीन कवियों के अंतर्गत आते हैं, वहाँ से भी जैसे श्रीकांत वर्मा हो गया, चंद्रकांत देवताले हो गया, लीलाधर जगूड़ी, जो समकालीन रचनाकार हैं, इनकी कृतियाँ पूछी गई हैं यहाँ पर। रामकुमार वर्मा से अगर हम बात करें, इनकी निशीथ आकाशगंगा चित्ररेखा शीर्षक से रचनाएं रही हैं। हालांकि ये वर्मा त्रयी के अंतर्गत जो छायावाद की लघु त्रयी है उसके कवि माने जाते हैं, लेकिन इन्हें ज़्यादा प्रसिद्धि हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास से मिली, जो इन्होंने छः सौ तिरानवे से लेकर के सोलह सौ तिरानवे ईस्वी तक जिसमें इसने वर्णन रखा है। तो ये भी इम्पॉर्टेंट है, आलोचनात्मक जो पद्धति में इसको इसने लिखा था, समीक्षात्मक पद्धति में, और ये किस प्रकार का इतिहास माना जाता है, ये एक मतलब ऐसा इतिहास है जो काव्य शैली में लिखा गया है। नेक्स्ट आता है सुमित्रा नंदन और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इन दोनों को हम जानते ही हैं, इनके बारे में बहुत सारी रचनाएं हैं इनकी। नेक्स्ट अगर प्रश्न आता है देखिए, तो ये है आपका खुली खिड़कियां रचनाकार कौन है इसकी। पहली चीज़ तो याद रख लेना, खुली खिड़कियां जो नामक कृति रही है, इससे हमें क्या ध्यान रख लेना है कि ये जो रचना है ये रचना मानी जाती है कि ये स्त्री विमर्श से रिलेटेड जो कृति रही है। एंड दूसरा इससे जो इम्पोर्टेंट प्रश्न बनता है आपको कि स्त्री विमर्श पर जो लिखने वाली जो पुस्तकें रही हैं, मैत्रेयी पुष्पा ने लिखी और मृदुला गर्ग इनमें से, क्योंकि निर्मला जैन ने जो लिखा था, इन्होंने अंधेरे में कविता के ऊपर लिखा एक एक ग्रंथ अंतस्थल का विप्लव शीर्षक से। लेकिन यहाँ पर जो मैत्रेयी पुष्पा रही हैं, इन्होंने खुली खिड़कियां शीर्षक से जो आपका स्त्री विमर्श पर आलोचनात्मक पुस्तक लिखी, एंड साथ ही साथ सुनो मालिक सुनो शीर्षक से भी मैत्रेयी पुष्पा ने एक अन्य ग्रंथ लिखा है। बात करें अगर मृदुला गर्ग की, तो मृदुला गर्ग ने भी चुकते नहीं सवाल शीर्षक से एक रचना रची है जो स्त्री विमर्श की इनकी कृति रही है। अगर मनु भंडारी का देखें तो आपका बंटी में इनका स्त्री विमर्श के साथ साथ जो दूसरा बाल मनोविज्ञान है उसका चित्रण भी इन्होंने किया है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर होगा मैत्रेयी पुष्पा। मैत्रेयी पुष्पा की स्त्री विमर्श की दूसरी रचना सुनो मालिक सुनो और मृदुला गर्ग की जो थी वो है चुकते नहीं सवाल। ये इनको आप ध्यान में रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, आखिरी कलाम का प्रतिपाद्य विषय क्या है? तो ये था इनका युगबोध, मतलब इसमें इन्होंने क्या किया है देखना, जो कयामत का वर्णन मिलता है, एंड ये इन्होंने इस्लामी संस्कृति के आधार पर इसको इसने लिखा था। इंपॉर्टेंट है आखिरी कलाम मलिक मोहम्मद जायसी की जो रचना रही है, जिसमें इन्होंने बाबर की प्रशंसा भी की थी। ये वाला प्रश्न भी इसका इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही साथ भूकंप जो प्रलय इत्यादि की चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें इन्होंने इसमें चित्रित की हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एक कंठ विषपाई किस विधा की रचना है? तो हिंदी के गद्य नाट्य जो रहे हैं वहाँ से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर ये गीति नाट्य है, ये इंपॉर्टेंट है, गीति काव्य या गीति नाट्य की श्रेणी में जो आने वाली रचनाएं हैं वहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ज़्यादा नहीं है, ये बहुत छोटी छोटी कृतियाँ हैं। एक कंठ विषपाई ये किसके जीवन से संबंधित है? आपका शिव, शिव से संबंधित ये मानी जाती है, इंपॉर्टेंट कृति है, देखना। एक कंठ विषपाई किसकी रचना है? दुष्यंत कुमार की ये रचना मानी जाती है। तो यहाँ से भी हो सकता है प्रश्न जो है वो पूछा जाए कि कौन सी रचना जो है वो किसकी मानी जाती है गीति नाट्य की। गीति नाट्य जो है दुष्यंत कुमार के अलावा कुछ अन्य लेखकों ने भी लिखे हैं, जिनमें से प्रमुख नाम अगर हम बात करें, देखिए इसमें इंपॉर्टेंट आता है सुमित्रा नंदन पंत का, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हो गया, जयशंकर का जो गीति नाट्य रहा करुणालय, ये प्रारंभिक गीति नाट्य भी माना जाता है। इसके अलावा रजत शिखर शिल्पी सुमित्रानंदन पंत ने लिखे थे, निराला ने पंचवटी प्रसंग लिखा, अंधा युग धर्मवीर भारती की जो है जो सबसे श्रेष्ठ कृति मानी जाती है इसमें जो गीति नाट्यों में, ठीक है। आ, आ, आज का आखिरी प्रश्न हमारे पास है यहाँ पर, तूफानों के बीच के लेखक कौन रहे हैं? एक बार फिर से आप देखेंगे तूफानों के बीच से रिलेटेड एक प्रश्न 2016 से पहले 14 वाले पेपर में भी आई थिंक पूछा गया था, और यहाँ पर भी तूफानों के बीच से प्रश्न पूछा गया है। यहाँ पर पूछा गया है देखिए कि तूफानों के बीच के लेखक कौन है, तो ये था रांगेय राघव। दूसरा प्रश्न इससे ही बन सकता है कि तूफानों के बीच के जो रचना है ये किस शीर्षक की है या मतलब किस विधा की रचना है, तो ये हो जाएगी रिपोर्ताज विधा की। रिपोर्ताज विधा के साथ इसका जो दूसरा जो इम्पॉर्टेंट नाम है जो इसके बारे में पूछा जा सकता है कि जो आपका ये रही है तूफानों के बीच, जिसका अन्य नाम क्या माना जाता है, अदम्य जीवन के नाम से इसको जाना जाता है, अदम्य जीवन, ये भी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर एक प्रश्न मैं आपको जाते जाते आपके लिए छोड़ता हूँ कि ये जो इनकी रचना रही है अदम्य जीवन, ये किस घटना पर आधारित इनकी कृति रही है या किस घटना पर आधारित इनका ये रिपोर्ताज माना जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये वाला भी। बाकी लास्ट टाइम जो इससे प्रश्न पूछा गया था, लास्ट टाइम नहीं बल्कि 2014 या 18, अभी मुझे ध्यान नहीं आ रहा है कि एग्जैक्टली वो कब पूछा गया था, लेकिन इतना ज़रूर पूछा गया था इससे कि ये जो तूफानों के बीच नामक रिपोर्ताज रहा है ये सबसे पहले जो है वो किस पत्र में छपा था, तो ये विशाल भारत में 1944 में छपी थी ये वाला रिपोर्ताज, इसको आपने ध्यान में रख लेना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तूफानों के बीच रांगेय राघव एंड अलग नाम इसका क्या था, अदम्य जीवन, और किस समस्या पर ये लिखा था, तो ये आप जो है कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। दूसरे वाले वीडियो में जो इसका अगला भाग है उसमें हम उस उनका नाम ज़रूर अनाउंस करेंगे जिसने इसका सही आंसर दिया होगा। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। इसमें जो तीस क्वेश्चन बचते हैं उनको हम आगे आने वाली वीडियो में जो है डिस्कस कर लेंगे। तो आपको अगर ये हमारा प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए इस तरीके का बेहतर कंटेंट लाने के लिए hindi sahitya warta परिवार हमेशा प्रतिबद्ध रहा है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी इसके अगले भाग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।